नमस्कार साथियों, आज के एपिसोड में हम इस बात की चर्चा करेंगे कि राम के निर्मल यश का वर्णन उन लोगों से कैसे होगा जो राम के प्रति मन में मैल रखते हैं। ऐसे लोग राम के जीवन में भी थे और जीवनोपरांत भी रहे। कुछ ऐसा हुआ कि भारत को उत्तर से दक्षिण एकता और बंधुत्व के सूत्र में बांधने वाले राम उन लोगों की आँखों को खटकते ही रहे जिनका अपना एजेंडा भारत के खिलाफ चलना ही चलना था। सो राम की कीर्ति से जले हुए लोग उन पर लिखने का छद्म पाल कर भी करते राम की अवमानना ही रहे। तरह तरह की युक्तियाँ, कभी उत्तरकांड जोड़ दिया, कभी करुण रस की निष्पत्ति के लिए राम का ही यश धूमिल करने की कोशिश हुई। ये डाउटर्स और हेटर्स जैसे भरे पड़े हैं। मैंने अपने बचपन में दिल्ली से निकलने वाली पत्रिकाओं में राम पर कीचड़ उछालते लोगों को देखा, जो राम का अंतर्द्वंद्व कविता लिखकर राम के चरित्र को ही लांछित करने की कोशिश कर रहे थे। वैसे ही रामोपरांत इस देश के बचपन में भी इस आदमी के आईने की तरह साफ चेहरे और चरित्र को कलंकित करने की एक उपधारा चलती रही। शायद इस सुयश के साथ अनिवार्य ही होता है कि उस पर आक्षेप और आरोप लगाकर ही लोग अपनी मौलिकता सिद्ध कर पाते हैं। जो पुरुषोत्तम था उस पर लोग अपने मन का घटियापन उड़ाते रहे। जिस राम ने उत्तर दक्षिण एक किए, उस राम को ही लेकर अब उत्तर दक्षिण डिवाइड पैदा करने की कोशिश औपनिवेशिक लेखक, वामपंथी लेखक, जातिवादी और क्षेत्रवादी लेखक करते रहे। कंबन रामायण या रामावतारम जब लिखी गई तो दक्षिण में लिखी गई और राम प्रेम के कारण लिखी गई और वाल्मीकि का ऋण स्वीकार करते हुए लिखी गई। बल्कि वाल्मीकि से कहीं ज्यादा आगे जाकर कंबन राम को उनकी पुरुषोत्तमता में नहीं, उनकी भगवत्ता में प्रतिपल प्रतिष्ठित देखा किए। ये कि रामासामी या सीताराम या रामाराव का नाम रखकर राम के ऊपर कीचड़ उछालना ही इस बात का प्रतीक है कि ये लोग अपने ही माँ-बाप की भावना न समझ सके तो राम को क्या समझेंगे। इतने पूरे इतिहास में दक्षिण में कभी रावण मंदिर क्यों नहीं बने, जब तक कि द्रविड़ अस्मिता के नाम पर रामकथा का राजनीतिक विनियोग आधुनिक युग में शुरू नहीं हुआ? क्यों आज भी जब मणिरत्नम रावणानंद बना, फिल्म बनाते हैं तो वो दक्षिण में पिट जाती है? जब तमिलनाडु में राम दहन का कार्यक्रम टीपीडी के जैसी राजनीतिक पार्टी आयोजित करती है तो 40 से ज़्यादा लोग नहीं जुटते। जब पीडीके जैसी राजनीतिक पार्टी ऐसा आयोजन करती है तो 55 लोगों से ज़्यादा नहीं जुटा पाती। यह मन में मैल से ही संभव हो पाता है कि द्रविड़ अस्मिता का खटराग उस जगह सुनाया जा रहा है जिस जगह के बारे में भक्ति द्राविड़ उपजी का कथन चलता है। हरियानंद और राघवानंद जी के प्रयासों से भक्ति परंपरा उत्तर में पहुँची। तद्भव नामक एक पत्रिका के अंक में यह भी बताया गया कि राम मंदिर पहले पहल दक्षिण में ही बने।
लोगों को रामेश्वरम नहीं दिखता। अलवार और नयनार संत वहीं हुए। संगम साहित्य, पुलकेशिन के अभिलेख, पुराना अगानरोरु, सिलप्पदकारकम, सभी तमिल ग्रंथों में राम भक्ति मिलती है। चक्रपाणी रंगनाथ की तेरहवीं सदी की रंगनाथ रामायण हो या bhaskar रामायण हो या एक कुमार जाति की कवयित्री मौला की चौदहवीं सदी की मौला रामायण हो, वो सब दक्षिण की ही थी। चेरामन की रामचरितम या रामा पनिक्कर की राम कन्नासा रामायण या अय्यपिल आसन की रामकथा पुट्टू या पूनम नापुतरी की रामायण चंपू और वो अत्यंत प्रसिद्ध अध्यात्म रामायण, ये सब तुलसी के पूर्व की हैं और दक्षिण की हैं। नागचंद्र पंपा रामायण या रामचंद्र चरित पुराण तुलसी से 400-500 साल पहले लिखी गई थी। अब जिनके मन में मैल है, चाहे किसी भी कारण से हो, साम्राज्यवादी कारणों से, भारत की अखंडता के विरुद्ध साजिशी कारणों से या विचारधारात्मक कारणों से, उनका वह मैल ही उनका बाधक है। विचारधारात्मक आग्रह भी मन के दर्पण पर जम गई धूल ही है। शुद्ध चेतना से ही राम के यश का सार पकड़ा जा सकता है। शुद्ध मन में ही वो पावन संभावना, वो प्योर पोटेंशियलिटी है। जिनके मन में किसी तरह का हिडन एजेंडा है, जिनके मन में कुछ अल्टीरियर मोटिव्स हैं, वे राम के विमल यश को प्राप्त कैसे करेंगे? यदि मन के दर्पण में सुधार नहीं हुआ है तो राम की विमल कीर्ति की अभिव्यक्ति होगी ही कैसे? मन का दर्पण टुकड़े टुकड़े हो गया हो तो राम नहीं, टुकड़े टुकड़े गैंग का एजेंडा चलाने की कोशिश होगी। भक्ति तो हृदय की धारा थी, लेकिन विचारधारा ने उसे प्रतिस्थापित करना चाहा और जितना असफल होते गए उतना उनका राम के विरुद्ध दुराग्रह बढ़ता गया। सस्ते फेमिनिस्ट राम को स्त्री विरोधी बताने में जुट गए, जातिवादी लोग राम को शूद्र विरोधी बताने में। जिन राम को वाल्मीकि ने विग्रहवान धर्म कहा था, प्रतिद्वंदी धर्म कहें कि पंथ या मजहब, उन्हीं राम की निंदा में लग गए। विचारधारा को लुई अल्थुसर ने इसीलिए चेतना की अनुपस्थिति कहा था। उन्होंने कहा था कि ideology has very little to do with consciousness, it is profoundly unconscious. तो जो लोग गले गले तक कीचड़ में डूबे हुए हैं, वे लोग अब राम पर कीचड़ उछालने चले हैं। प्रणाम।
madhyapradesh की महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के उद्देश्य से संवेदनशील मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहत उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिए जाएंगे। ये राशि सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचाई जाएगी। योजना की प्रक्रिया बेहद सरल और निशुल्क है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यकता भी नहीं है।
10 जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी, एक हजार रुपया की पहली किस्त।
योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्पलाइन नंबर zero seven double five two seven double zero eight double zero एवं website C M Ladli Behna dot M P dot G O V dot in पर प्राप्त की जा सकती है।
बढ़ चलो लाडली बहना।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.